DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सैयद सलमान और आज हम आपकी मुलाकात कराएंगे uttar pradesh के एक नेता से जो इस वक्त आए हुए हैं मुंबई दौरे पर, एक संक्षिप्त दौरे पर आए हुए नौतनवा Maharajganj के पूर्व विधायक कुंवर कौशल सिंह उर्फ Munna Bhaiya. Munna Bhaiya, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, आप सभी को हमारा नमस्कार।
आप आए, मुंबई आए, हम लोगों को अच्छा लगा। और एक कुछ सवालात, जैसे चुनावी माहौल से आप अभी आए हैं, वहाँ पर हम लोगों ने देखा पंचायत चुनाव हुए, ब्लॉक के चुनाव हुए, शुरुआती दौर में लगा कि आप लोगों की संख्या अच्छी खासी आई है सदस्यों की, लेकिन जब अध्यक्षी चुनाव हुए तो एक तरह से सुपड़ा साफ हो गया। ऐसा क्या हो गया कि वो सदस्य सारे के सारे दूसरे दलों की तरफ आकर्षित हो गए?
देखिए, जो हमारे सदस्य आए थे चुन के, वो पब्लिक से आए थे और पब्लिक ही वोट देती है। लोकतंत्र में सबसे पहले जनमानस का जो वोट होता है वही सब सर्वोपर होता है। उसमें हम जीते। अब व्यक्ति का वोट आ गया। गांव समाज से निकल, गांव सभा से निकल करके जब क्षेत्र पंचायत सदस्यों का चुनाव हुआ और जिला पंचायत सदस्यों का चुनाव हुआ तो ये ताकत का हो गया और पैसे का हो गया। भाजपा ने अपनी तिजोरी खोल दी और ये चुनाव बीजेपी नहीं लड़ी है, ये चुनाव uttar pradesh प्रशासन और भाजपा दोनों मिल के लड़े हैं, तब हम हारे। इन्होंने कितने लोगों को घर से उठा लिया, इन्होंने यहाँ तक जिला पंचायत अध्यक्ष में तो इनको जो नंगा नाच नाचना था नाचे ही, इन्होंने अभी क्षेत्र पंचायत में जो ब्लॉक प्रमुख का चुनाव था वहाँ इनके दरोगा नेताओं के साथ जा जा करके जो गरीब क्षेत्र पंचायत सदस्य थे उनको धमकी देना, पैसा देना, उठा के लाना। तो अगर ये इससे मूल्यांकन कर रहे हैं तो वोट तो देने जा रही है जनता बाईस में। ये जो जिला पंचायत अध्यक्ष लोग चुनाव जीते हैं ये, और जो क्षेत्र पंचायत अध्यक्ष लोग जीते हैं ये चुनाव में वोट नहीं पोल करेंगे, वोट पोल करेगी पब्लिक जिसने हमको जिताया था, और वो फिर अब दूने गुस्से के साथ हमको जिताएगी, क्योंकि उसके
स्थितियाँ 2022 में आपको लग रहा है कि कुछ पक्ष में आएंगी?
जी
एक तरफ धनबल है, एक तरफ सब कहा जा रहा है जिस तरह का आप आरोप लगा रहे हैं, तो क्या उस दौर में नहीं चलेगा वो सब?
देखिए साहब, पब्लिक को खरीदना, व्यक्ति को तो खरीदा जा सकता है, लेकिन समाज को खरीदना बहुत बड़ी बात हो जाएगी। और समाज बिकाऊ नहीं है, समाज भी अपना हित चाह रहा है। महंगाई कहाँ चली गई, पेट्रोल के दाम दूना चले गए, डीजल के दाम दूना चले गए, खेतों की कटाई दूनी हो गई, पानी की चलाई दूनी हो गई, किसान आज त्राही त्राही कर रहा है, महंगाई कमर तोड़ दे रही है, बड़ी बुरी स्थिति में हम लोग हैं। और यह कह देना कि साहब जनबल, इनको वोट देगा तो जनबल ने तो इनको फ़ायदे के लिए वोट दिया था ना। आप देखें मेडिसिन का दाम कहाँ चला गया, दवाइयों का दाम कितना परसेंट आगे निकल गया, मतलब ये सब चीज़ें जोड़ी जाएं तो जनता इनसे संतुष्ट नहीं है। और ये कुछ चंद वोटों को खरीद करके और लाठी और डंडे के सहारे अगर उस कुर्सी को हथियाए हैं तो जनता को ये खदेड़ने लायक स्थिति में रहते तो उसी क्षेत्र पंचायत के चुनाव और जिला पंचायत के पहले जब गांव सभाओं का चुनाव हुआ तब क्यों नहीं इन्होंने जनता को खरीद करके अपनी कुर्सियों को हथिया लिया।
अब अब स्थिति ऐसी आ गई है कि किसान आंदोलन एक तरफ चल रहा है, आठवां महीना चल रहा है, नौवें महीने में एक शिशु जन्म ले लेता है, इस स्थिति में आ गया है। और शिशु तो जन्म ले लेता है लेकिन वहाँ से कोई नतीजा जन्म नहीं ले पा रहा है। तो ये किसानों का आंदोलन खासकर पश्चिमी uttar pradesh वगैरह में ये कितना असरकारी होगा 2020 के चुनाव में, अब 22 के, सॉरी।
देखिए यहाँ ये किसानों का आंदोलन पूरे देश में मतलब चले चल रहा है। और अभी जैसे आप ये किसान आंदोलन दो तरह की खेतियाँ हैं, एक कमर्शियल खेती है और एक हम जैसे धान गेहूं पैदा करते हैं, हमारी खेती कमर्शियल नहीं है, धान गेहूं जो है,
जी, वो रोज़मर्रा वाली है,
हाँ वो वो हम आंदोलन तो उस पर चला रहे हैं। अब जैसे एक सवाल आया, अभी मैं घूम रहा था, महाराष्ट्र में किसान आंदोलित नहीं है, तो महाराष्ट्र का किसान नासिक में प्याज पैदा करता है, गन्ना पैदा करता है, अंगूर पैदा करता है, वो पपीता पैदा करता है, संतरा पैदा करता है।
संतरे पैदा करते हैं।
तो आपके यहाँ कमर्शियल खेती है और हमारे यहाँ जहाँ भी अनाज की खेती है जो इंसान खाता है, हमारे साथ बहुत बड़ा अपराध हो रहा है। अब हमारी स्थिति ये है दयनीय,
हमारे यहाँ भी कोकण वगैरह में चावल वगैरह की अच्छी खासी खेती होती है, लेकिन उस आंदोलन को यहाँ से कुछ लोग गए भी, लेकिन जिस सख्ती और ज़िद और तन्मयता के साथ पश्चिमी uttar pradesh के लोग डटे हुए हैं, हरियाणा और पंजाब के आसपास के, उसमें शायद लंबी लड़ाई लड़नी पड़ रही है।
वहाँ का किसान संगठित है और लड़ेगा, लेकिन सरकार बहरी है, गूंगी है। सरकार बहरी गूंगी क्योंकि ये सरकार वही न है जिसने ब्रिटिश हुकूमत में संधि प्रस्ताव लिख के दिया था, तो काम तो ये ब्रिटिश हुकूमत की तरफ से कर रहे हैं। उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए अंग्रेज़ काम करते थे, इस समय हमारे प्रधानमंत्री जी की सरकार में मोदी और अंबानी, अंबानी और अडानी जी के लिए काम किया जा रहा है, पूंजीवादी व्यवस्था के लिए काम किया जा रहा है। हम कहते हैं नेता का काम है अपने समाज की बात सुनना, व्यक्ति की बात सुनना नहीं है। तो समाज आंदोलित है तो उसकी आप बात क्यों नहीं सुन रहे हैं?
कल वो आप कहते हैं कि मैं जो कर रहा हूँ वो अच्छा है, किसान कहता है जो मैं कह रहा हूँ वो अच्छा है। तो आप समाज की बात मानेंगे कि आप अपनी बात मानेंगे? अंग्रेज़ों ने भी ऐसा चरित्र नहीं दिखाया था कि रास्ते में कांटी ठोक दी गई हो। अंग्रेज़ों ने भी ये नहीं किया था कि लोगों के ऊपर इस तरह की, तब मशीनें नहीं थी पानी डालने वाली, अब तो वो ये लोग मशीनों से पानी डाल करके किसानों को बैरिकेड करके भगाया जा रहा है। तो किसान तो इनको ठीक करेगा। किसान इसलिए ठीक करेगा कि पश्चिमी uttar pradesh में इन्होंने हिंदू मुसलमान करके चुनाव जीता था, और आज पश्चिमी uttar pradesh के अंदर चाहे वो दलित हो, चाहे पिछड़ा हो, चाहे अगड़ा हो, वो किसान का बेटा है तो भाजपा से असंतुष्ट है, वो भाजपा के खिलाफ वोट पोल करने जा रहा है और इसका खामियाजा सरकार भुगतेगी।
यानी किसान आ, किसी एक पंथ, संप्रदाय, जाति से नहीं, किसान तो अपने आप में किसान ही होता है, तो वो अपना रंग दिखाएगा, आपको लग रहा है?
एकदम एकदम रंग दिखाएगा और वो मन बना चुका है रंग दिखाने के लिए। अभी आपने देखा नहीं, बंगाल में ये किसान गए थे, वहाँ के किसानों को उन्होंने प्रोत्साहित किया, उन्होंने उनकी बात को समझा। हम कहते हैं आप सुने तो, अंग्रेज तो सुनता था हमारी बात को, आप तो हमारी बात ही नहीं सुन रहे हो।
जी, यानी ये जिद का मामला है। अखिले अखिलेश जी को कितना अब अब एक्सेप्टेंस रह गया? पिछली बार तो उन लोगों ने आ, उन्हें छोटा और नौसिखिया और भले मुख्यमंत्री रहे हों, हर तरह से दबा दिया एक तरह से, सरकार आई और अखिलेश जी को बाहर जाना पड़ा, जबकि वो माना जा रहा था कि केंद्र में बड़ी भूमिका निभाएंगे। अब 2022 में क्या स्थिति है उनकी?
देखिए, हमारी सरकार ने जो किया उसका कोई जवाब नहीं है। इन्होंने एक नारा दिया, बेटी पढ़ाएंगे और बेटी बचाएंगे। इनकी सरकार के नेता लोग बेटी बचाने में चले गए और हमारी सरकार ने बेटियों को पढ़ाने के लिए तीस हज़ार कन्या विद्याधन योजना दिया था। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष मुलायम सिंह ने उसको चलाया था, हमारे नेता akhilesh yadav जी ने चलाया था। हमारी सरकार ने योजना इतनी की कि गांव के अंदर लोहिया गांव हमने बनाया। लोहिया गांव में हमने साढ़े तीन लाख रुपया एक मकान को दिया और गांव की पूरी रोड को हमने पिच किया और इंटरलॉकिंग किया और गांव से मेन रोड सड़क थी उसको जोड़ने का हमने पीडब्ल्यूडी से काम किया। हमने जनेश्वर मिश्र योजना चलाई जिसमें एक गांव सभा के अंदर बयालीस लाख रुपया दे करके एक एक किलोमीटर गांव के अंदर सीसी रोडें बनाई गई। हमने इतना ही नहीं किया, हमने गांव के विकास के लिए कोई कसर ही नहीं छोड़ा। हमने पाँच सौ रुपया समाजवादी पेंशन चलाई थी, जो ये छः हज़ार रुपये देने की बात करते हैं ये तो हमारी सरकार दे चुकी है। हम पाँच सौ रुपया महीना देते थे तो बारह पच्चीस साठ, छः हज़ार हमारा भी था, छः हज़ार इनका भी है। इनकी केंद्र सरकार चला रही है, हमारा नेता चलाता था।
मतलब छः हज़ार छः हज़ार ही रहा बस, लेकिन वो आ, उसका रूप बदला, स्वरूप बदल गया।
हाँ, रूप बदल गया। इन्होंने ये रूप बदलने में माहिर है। देखिए, अभी मोदी जी का कुछ दिन पहले एक कोर्ट चली थी इनकी, जो कोर्ट इनकी नीलाम हुई थी, जिसने नीलामी खरीदा और खरीद करके देश से कई हज़ार करोड़ रुपया लेकर के भाग गया। ठीक, तो ये कभी कोर्ट वाले हैं तो कभी अब इस समय इनकी दाढ़ी का रंग दूसरा है, कल दूसरा होगा। आपने देखा होगा, इतना तो मैं जानता हूँ गिरगिट भी रंग नहीं बदलता है जितना हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने अपने जीवन के सात साल में अपना रंग बदला है। वो मोदी जी नज़र नहीं आते हैं जो गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो उनका कुर्ता सादा रहता था। अब जब से प्रधानमंत्री जी हुए हैं, क्योंकि बड़े नेता हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, और हालात ये हैं कि जितना अच्छा कपड़ा शायद प्रधानमंत्री जी पहनते हैं और फ़कीर होकर के जितना अच्छा कपड़ा पहनते हैं, हम जानते हैं दुनिया का राजा भी उतना अच्छा कपड़ा नहीं पहनता होगा जितना अच्छा वो पहनते हैं। तो साहब हमारे देश का फ़कीर ऐसा हो सकता है तो सोचिए राजा जो उनके हैं उनका क्या हाल होगा।
तो अभी किसानों वाला मामला हो गया, चुनाव में धांधली का मामला हो गया, ऐसे बहुत सारे मुद्दे हैं। सांप्रदायिक ध्रुवीकरण का मुद्दा बहुत तेज़ी से उठाया जाता है जब भी जब चुनाव आते हैं। दूसरा एक अभी जनसंख्या नियंत्रण वाले मामले को भी बड़ा भुनाया जा रहा है, तो आप वहाँ से आए हैं, आपने देखा है वहाँ की क्या स्थितियाँ हैं अब uttar pradesh में?
uttar pradesh में जब चुनाव होने को हुआ तो कश्मीर के अंदर एक ड्रोन हमला हो गया। अब पाकिस्तान से हमले की तैयारी स्टार्ट हो गई और करिएगा यूपी का चुनाव आ गया। अब आसाम में जब चुनाव होना था पांच प्रांतों में, तो इन्होंने एक सीए ले आए थे ये। अब ये हमारे यूपी में चुनाव होने जा रहा है तो मुसलमान भाइयों को चिढ़ाने के लिए ये जनसंख्या नियंत्रण कानून बना रहे हैं। हकीकत मैं आपको बता रहा हूँ, धरातल पे जाके देखें, दलित बस्तियों के अंदर या जो भी गरीबी रेखा के नीचे जीने वाले लोग हैं, जब कांग्रेस की हुकूमत में बीपीएल धारक कार्ड बनाए गए तो लोग ये सोचते थे कि हमारे पास पांच लड़का रहेगा तो हमारे पांच मकान मिलेंगे हमको, या हम सरकार का हमारे परिवार में पांच लोग लाभ पाएंगे।
जी।
तो ये पहले जाके उन उन लोगों को, जिन लोगों ये जो सोच रहे हैं, ये तो उन लोगों को वंचित कर देंगे, गरीबों को, कि हम सरकार वो लाभ नहीं देगी जिनके पास दो से अधिक लड़के होंगे। मैं दावे के साथ कहता हूँ, देहात के अंदर नाइन्टी परसेंट परिवार ऐसे हैं जिनके पास चार लड़के, पांच लड़के, चार लड़के, पांच लड़के हैं। जैसे इन्होंने ही मकान दिया, शौचालय दिया, तो एक घर में पांच पांच आदमी पाए हैं। तो आज इस बात को आप काहे सोच रहे हैं?
वो वो जो आप
केवल यूपी का चुनाव इनको सोचने के लिए मजबूर कर रहा है कि हम मन से कहेंगे कि जो लोग छह लड़का पैदा करते थे उनके लिए हमने ये कानून बनाया, लेकिन जो लोग आज छह लड़के के रहते हुए सरकार का लाभ ले चुके हैं, उनके बारे में आप कैसे उनके साथ विश्वासघात करोगे जिन्होंने आपको इस कुर्सी पे बैठाया?
तो कुल मिलाकर नतीजे uttar pradesh के चौंकाने वाले आ सकते हैं?
चौंकाने वाले नहीं, हम हमारी Samajwadi party की सरकार बनने जा रही है और पूर्ण बहुमत से हम लोग सरकार में आने जा रहे हैं और ऐसा होगा। और फिर मैं आपके पास आऊँगा बॉम्बे और आपको इस बात के लिए धन्यवाद दूंगा कि इस जनता के आशीर्वाद से जो अखिलेश जी ने किया और जो हमारे राष्ट्रीय नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह जी ने किया। हमने नारा ही नहीं दिया, हमने काम किया। बेटी पढ़ाएंगे बेटी बचाएंगे, इनका नारा था। हमने पढ़ाया, हमने लैपटॉप बांटा। एक बाप एक बेटे को मोबाइल खरीद के दे देता है साहब, तो बेटा गांव के लड़कों से कहता है देखो हमको हमारे पापा ने मोबाइल लिया, हमारे बाबूजी ने मोबाइल लिया।
जी जी जी।
हमारे नेता ने पढ़े लिखे बच्चों को लैपटॉप बांटा और इन भाजपा के लोगों ने सदन के अंदर कहा कि झुनझुना बांटा जा रहा है। तो हमने तो लैपटॉप बांटा, आप तो कुछ बांट के दिखा दो उन बच्चों को। इन्होंने तो यहाँ तक किया कि दारू की भट्टी इन्होंने चालू कर दी, वहाँ आपको कोरोना नहीं पकड़ेगा। ये हमारा लड़का अगर एग्जाम देने जाएगा तो हमको कोरोना पकड़ लेगा। बात गौर करिएगा, एक गाना चला था बहुत पहले, कह गए रामचंद्र सिया से एक दिन ऐसा कलयुग आएगा, दाना दूना कौआ मोती खाएगा, मजरा खाना भरी रहेगी, पंडित शंख बजाएगा।
हंस चुनेगा,
मंदिर बंद हो गए। मैं आया, सोचा आज भी हम महाराज सिद्धि विनायक जी का हमेशा दर्शन करता हूँ, हो जाएगा, तो पता चला मंदिर बंद है। पहली बार जा रहा हूँ, लेकिन मदिरा खाना नहीं बंद है पूरे हिंदुस्तान में कहीं भी। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा लें कि सरकार की सोच वही है कि जैसे बच्चे को गर्भ के अंदर ही मार दिया जाए। जितने लड़के हुनर पढ़ने वाले थे उनका हुनर समाप्त हो गया इस साल भर के अंदर। आपने देखा होगा सरकार ने तो वाहवाही ली। हम पूछते हैं सोशल डिस्टेंसिंग पे सारे काम हो सकते थे, तो उन लड़कों के एग्ज़ाम भी सोशल डिस्टेंसिंग पे हो सकते थे, लेकिन आपने सबको पास कर दिया। इसके लिए मतलब लड़कों ने आपको बधाई भी दिया, लेकिन उन पास हुए लड़कों के भविष्य के बारे में, नौकरी के बारे में अगर इनसे पूछा जाए तो ये कहते हैं पकौड़ा तौलो। अब पकौड़ा कहाँ से तौलेंगे जब आप सत्तर रुपये कड़ू का तेल, जी जी, सत्तर रुपये कड़ू का तेल इन्होंने दो सौ तेईस रुपया कर दिया, तो अब तो पकौड़ा भी खाने वालों की कमी हो गई ना भाई साहब।
स्वरोजगार है वो। तो अब अब मतलब आपको लग रहा है कि परिवर्तन आएगा 2022 और 2024?
परिवर्तन निश्चित है। आप बताइए, सौ साल अंग्रेजों ने अत्याचार किया, कब तक इनके अत्याचार चलेंगे? अंग्रेजों से बड़ा अत्याचार हमारे देश में लोकतंत्र की ये दशा है कि हमारा आदमी सड़क पे बैठ करके अपनी बात नहीं कर सकता है। किसान आंदोलित है, सड़क पे बैठा, उसकी बात कोई सुनने वाला नहीं है। ये हालात हैं, बड़े विचित्र हालात हैं।
Munna Bhaiya आप आए स्टूडियो में, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने बहुत सारे विषयों पर बात की और आपसे वादा, आपने वादा किया है कि 2022 के पहले फिर एक बार और अभी आइएगा और चुनाव के बाद फिर हम आपसे मिलेंगे और आपकी भविष्यवाणी पर गौर करेंगे कि आपने जो कहा था वो सही था या फिर जनता ने फिर आपको नकारा या आप लोगों को पूरे दिल से स्वीकारा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका आने के लिए।
धन्यवाद, नमस्कार। आप सभी लोगों को हमारा नमस्कार, सभी दर्शकों को नमस्कार।
आ, ये थे कुंवर कौशल कुंवर कौशल सिंह उर्फ Munna Bhaiya, जिनका दावा है कि आने वाले दिनों में 2022 के चुनाव में अखिलेश सरकार आ रही है और योगी सरकार जाएगी।
उनकी बातों में कितना दम है ये आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन उनके आत्मविश्वास की और उनके विश्वास की अपने दल के प्रति हम प्रशंसा करने से नहीं चूकेंगे। फिलहाल आपको ये कार्यक्रम कैसा लगा, आप Munna Bhaiya से कुछ कहना चाहते हैं, uttar pradesh से संबंधित कोई बात रखना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर आप उसमें कमेंट कर सकते हैं। इसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, लाइक करना होगा और अपनी बातों को रखना होगा। फिलहाल वक्त तो चला आप सभी से विदा लेने का। सलमान को, DRV NEWS की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। इसके बाद भी खबरें देखते रहिए और हमको दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जय हिंद।